नमस्कार दोस्तों और आज किस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले है ना मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ मतलब आप इमाजन करो एक गेमिंग लापटॉप जिसमें आप कोई भी AAA टाइटल चला सकते हो एक तम हाईयर सेटिंग में तो आप क्या इमाजन करोगे एक पलकी सा लापटॉप जो की अलमोस एकदम ब्रीफ केज ऐसा दिखे उसी के साथ-साथ मतलब उसका डिजाइन एकदम फ्लैश ही आ रहा हूँ आपके दिमाग में जैसे कि आर्जीव लाइटिंग आगे है पीछे है पैनल में हट जगे है और उससे जादा जो बड़ी बात आपके मन में आ रही होगी भाई प्राइजिंग क्या होगी मतलब जो गेमिंग लापटॉप से आजकल इतने महंगे हो गया है और इतने बल्की हो गया तो आप यहीं मैजन कर रहे होंगे पर दोस्तों अगर मैं कहूं कि ऐसा जरूरी न नहीं बलकि अपने गेमिंग नीट्स के लिए भी यूज कर सकते हैं तो आई दोस्तों लापटॉप के बारे में बात करते हैं कि क्या है उसके फीचर्स और अगर आप इसको खरीदने का सोच रहे हैं तो क्या आपको यहां पर भढ़िया बात देखने को मिलेगी चले दोस् सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों जो टॉपिक होता है जो कोई भी चीज होती एक लापटॉप के बारे में वह होती ही डिजाइन तो वहीं से चालू करते हैं और यहां अगर आप इस लापटॉप को पहली नजर में देखे तो आपको लगेगा कि यहां पे दोस्तों यहां पे मल रिखन कर कया गया है लेकिन दोस्तों यहां पर हाई क्यूलिटी प्लास्टिक फिनिश दे एकर करे उसकी जो दो कम रखी गए अन टैampa और देसी इस थो आप दिरिंग बनाए घए अन पोर्टेल भी दोस्तों यहां पर है बिकॉसका जो ओट और वो कम है, बॉडी में अगर आप देखें तो जो फ्लेक्स है वो ना के बनाबर है, बैक प्लेट पे आपको रेड कलर का MSI परफॉर्मेंस मिलता है, चाहे ट्रावल कर रहे हो, या फिर काफे में काम कर रहे हो, इसे कैरी करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, अब नेक्स तो कीबोर डिजाइन के बारे में बात कर लेते हैं, चाहे आप गेम खेल रहे हो, चाहे आप काम कर रहे हो, की अगर बढ़िया हो न तो भाई आपको जो काम है वो आधा सही हो जाता है तो इस लैपटाप में दोस्तों आपको एक बढ़िया कीबोर्ड मिलता है जहां का जो की ट्राइबल है वो काफी सही है, फीड़ाइक और टाइप करने में सही एक्सप्रियेंस आता है। नेक्स बात करते हैं कि डिस्पले के बारे में तो वो भी दोस्तों हैं पर काफी सही है, पैनल IPS LCD है, प्राइटनेस काफी सही है, व्यूविंग अंगल से तो आपको यहां पर अच्छे देखने को मिल जाएंगे अब दोस्तो अगर आप मुझे पर्सनली पूछें तो जो मैट फिनिश है वो मुझे काफी सही लगा इस पर्टिकुलर लाप्टॉप का जाहे आप आउडोर्स में हो या इंडोर्स में हो, गेम खेल रहे हो या फिर काम करे हो, तो जो मैट पिनिश है जो खुछ साथा ही प्रीमियम लगता है डिस्प्ले के बारे में नेक्ट बात करते हैं, तो आप यहाँ पे अपने लाप्टॉप को कन्फिगर कर सकते हैं, चाहे तो 10 Gen Intel i5 या फिर i7 प्रोसेसर के साथ यहाँ पे आपको उनको खेलने के एक्स्पिरेंस भी बहुत बढ़ी हाता है, बेंचमार्क स्कूर्स भी आप देख सकता है कि काफी जादा साही है, तो दोस्तो चाहे में अपना देटो दे काम जैसे की एडिटिंग हो गया, फोटो शॉप पे प्रीमियम प्रो पे हो गया थोड़ बहुत परफार्मेंस है वो आपको सिरफ हार्डवे स्पेसिकेशन से नहीं मिलती है, अगर दो लाप्टॉप मैं आपको देदू, एक्जाक्ली सेम हार्डवेर रुके हो लेकिन अगर थर्मल अगर एक लाप्टॉप के खराब हो और एक लाप्टॉप के भढ़िया हो, तो जो सेटप मिलती है, डूल फैन का सेटप मिल जाता है, जो की थर्मल अच्छे खासे कम रखता है, अब यहां पर दोस्तों आपको गेमिंग की दौरान हमें 85 डिग्री तक जो पीक तंपरचर देखने को मिले है, और दोस्तों मैं ऐसे बलकी लापटॉप यहां पर 90, 95, 100 डिग् मिलते हैं, वो काफी जादा सही है, इसके अलावा जो फैन्स है, वो काफी साइलेंट है, इसलिए आप चाहें मीटिंग कर रहे हो, या फिर अगर आप कोई गेम खेल रहे हो, आपके आसपास के लोगों को यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, अब फाइली बात करते ह के बारे में तो आप सोच रोगे कि भाई, डिस्प्ले भढ़िया है, परफॉर्मेंस भढ़िया है, डिसाइन काफी सही है, तो प्राइसिंग भी कुछ जादा ही उपर हो सकती है, लेकिन ऐसी बात नहीं है, यहां दोस्तों प्राइसिंग के बारे में कंपनी ने एक्तम 35% का दिसकाउंट ओफर कर रही है जैसे कि आपको इस वीडियो मता है डिस्प्ले सही है, डिस्प्ले सही है, डिस्प्ले सही है, डिस्प्ले सही है MSI का ब्राइंड नेम इसके पीछे MSI is a really good brand अगर लाप्टॉप की बात करें अगर अगर वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आप खरीदते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जुरूर बताएगा और ऐसे कौन से गेम्स हैं जो आप अपने लाप्टॉप में खेलते हैं और जो हम अपने आगे आने वाले रिव्यूज में फीचर कर सकते हैं यॉर फीवरेट गेम से उस तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जुरूर बता है ये तो बस से उस तो ये था हमारा आज का वीडियो और आपने अगले वीडियो तक के लिए गुट बाई